वेलकम टू स्वादिष किचन वित रिंकी आज हम बनाएंगे लौकी की सबजी यह सबजी बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत ही स्वादिष्ट बनता है तो चली इस रेसिपी को बनाते हैं अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें सबसे पहले गरम पैन पे टू टेब अब इसमें डालेंगे एक सुकी हुए लाल मिर्च इसे मैंने बीच में से तोड़ दिया है वान फो टी स्पून जीरा अब मिर्च और जीरा को कुछ सेकिन तक भून लेंगे अब तेल में एक मीडियम साइज का फाइली चॉप्ट किया हुआ प्यास डालेंगे और प्यास क मीडियम टू लो फ्लेम पे दो से तीन मिनिट तक फ्राइ करेंगे दो तीन मिनिट फ्राइ करने के बाद अब प्यास के साथ हम डालेंगे अद्रक पेस्ट हाफ टेबल स्पून लेशन पेस्ट हाफ टेबल स्पून अब अद्रक लेशन को प्यास के साथ मिलाते हुए एक मि अध्रकलेशन को हमने भून लिया है अब इसमें एक मीडियम साइज का टमाटर का पेस्ट डालेंगे इसी के साथ हल्दी पाउडर डालेंगे वान फोथी स्पून लाल मिच पाउडर मिच अपने टेस्ट के अकोडिंग ले लिजिए अब सारे चीजों को अच्छी तरह से मिल कर्ची को हम लगाता चलाते रहेंगे और मसाले को हमें ड्राय बनाना है इस तरह से अब इसमें लौकी डालेंगे 200 ग्राम छोटे पीस में कटा हुआ अब लौकी के साथ मसाले को अच्छी तरह से मिलाएंगे अब लौकी को हम 2-3 मिनित तक मेडियम फ्लेम पे मसाले के साथ फोनेंगे और लौकी को भोनते हुए ही इसमें हम डालेंगे जीरा पाउडर एक टेबल स्पॉन, धनिया पाउडर एक टेबल स्पॉन इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और अच्छी तरह से mix करने के बाद अब इसमें हम डालेंगे पानी इसमें आप पानी उतना ही डालिये जितना आपको क्रेवी चाहिए देड कप पानी में इसमें डालूंगी आप पानी के साथ अच्छी तरह से सारे चीजों को मिलाएंगे अब इसे हम cover करके रखेंगे 8 से 10 मिनिट तक low flame पे इससे locky boil हो जाएगा और 10 मिनिट के बाद lead को हम खोलेंगे और locky को चेक कर लेंगे locky soft हुआ है ये नहीं चेक कर लेते हैं locky soft हो चुका है अब इसमें हम नमक डालेंगे taste के हिसाब से locky के सबजी में नमक आप लास्ट में डाले क्योंकि पहले नमक डालेंगे तो locky boil होने में बहुत जादा time लगेगा इसे के साथ ही इसमें गरम मसाला पाउडर डालेंगे half teaspoon और इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे अब इसे हम cover करके पकाएंगे और दो से तीन मिनिट तक मीडियम फ्लेम पे दो तीन मिनिट के बाद लीट को हम खोलेंगे और कर्ची से हलके हातों से सबजी को चलाएंगे locky की सबजी को हम इस तरह से dry बनाएंगे ये देखिए हमारा सबजी बनके तयार हो चुका है अब इसे हम सर्व करेंगे अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें